हेलो एवरीवन, तो आज मैं आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ होटल स्टाइल, रेस्टोरेंट स्टाइल बहुत ही क्रिस्पी, क्रंची, चटाकेदार moong dal ke pakode की रेसिपी। moong dal pakode ना ऑयल में जाने के बाद में बिखरेंगे ना टूटेंगे, एग्जैक्ट परफेक्ट गोल गोल बनकर रेडी होंगे, सही मेजरमेंट सही नाप के साथ में। तो अगर आपको रेसिपी पसंद है तो ज़रूर से मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो सबसे पहले हम 250 ग्राम मूंग दाल लेंगे, इसे हम रात भर भिगो कर रख देंगे या ये तीन से चार घंटे भिगो देंगे। फिर इसे हम एक घंटा निथरने के लिए रख देंगे, इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए। अब आधी मूंग दाल हम मिक्सी के जार में डालेंगे और आधी मूंग दाल ऐसी ही हम छन्नी में रहने देंगे। अब जो मिक्सी के जार में मूंग दाल है उसमें दो से तीन हम लहसुन की कलियाँ डालेंगे, तीन से चार हरी मिर्च डालेंगे, एक इंच अदरक का टुकड़ा डालेंगे और इसे अच्छी तरीके से पीस लेंगे। लेकिन यहाँ पर एक बात का ज़रूर ख्याल दीजिए कि इसमें बिल्कुल भी हमें वाटर नहीं इस्तेमाल करना। अब इसमें थोड़ी सी मूंग दाल साबित रह जाए या कुछ मसाले साबित रह जाए तो उसे डबल से हम पीस सकते हैं। अब इसका बहुत ही अच्छा एक मसाला बनाकर रेडी करेंगे जिससे मूंग दाल वड़ों में जो है तो एग्जैक्ट स्ट्रीट फूड जैसा स्वाद आएगा। उसके लिए हम वन टीस्पून सौंफ लेंगे, हाफ टी स्पून ब्लैक पेपर लेंगे, वन टीस्पून जो है तो ज़ीरा लेंगे, हाफ टी स्पून नमक लेंगे, वन टेबल स्पून जो है तो धनिया पाउडर लेंगे। तो हमारे पास में धनिया अवेलेबल नहीं था इसलिए हमने धनिया पाउडर लिया। अगर आपके पास में साबुत धनिया अवेलेबल हो ना तो आप वो भी ले सकते हैं। इन सारी चीज़ों को अगर हम रोस्ट करना चाहते हो बहुत ज़्यादा खुशबू के लिए तो हम रोस्ट करके भी ले सकते हैं। हम बाकी ऐसे ही लेंगे और इसे एकदम फाइन पेस्ट बना लेंगे। इसे साइड में रख देंगे। अब हमने जो आधी मूंग की दाल पीस करके रखी है ना, उसमें जो बची हुई मूंग की दाल जो साबुत है वो डाल देंगे। लेकिन इन दोनों में बात एक ही ख्याल रखने वाली कि इसमें वाटर बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। अब इन सारी चीज़ों को बढ़िया तरीके से मिक्स करेंगे, क्योंकि ना हम इसमें सोडा डालेंगे ना कोई ऐसी चीज़ जिससे कि ये अंदर से सॉफ्ट बने। बस इसी तरीके से पाँच से सात मिनट हम मिक्स करेंगे ताकि इसका जो बैटर है बहुत ही बढ़िया फ्लफ़ी हो जाए इस तरीके से। तो अच्छे तरीके से हमें पाँच से सात मिनट मिक्स करना है ताकि इस बैटर में है तो थोड़े से एयर आ जाए, थोड़ा सा बबल्स आ जाए, जिससे ये अंदर से एकदम बढ़िया स्पॉन्जी बने। अभी इसे हमने अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया। अब इसमें दो से तीन टेबलस्पून धनिया पत्ते को एकदम बारीक चॉप करके डालेंगे। एक से दो मीडियम साइज़ के अनियन लेंगे, इसे कद्दूकस करेंगे, इसका पानी निकाल लेंगे हाथों से इस तरीके से निचोड़ते हुए, यानी उसका पूरा पानी निथार लेंगे और फिर डालेंगे। यहाँ हम ताज़ी जो है तो मेथी पत्ता डालेंगे। अगर आपके पास में ताज़ी ना हो तो आप वन से टू टेबल स्पून कसूरी मेथी भी यूज़ कर सकते हैं। जो मसाला हमने पीस करके रखा है वो डालेंगे। वन टीस्पून चिली फ्लेक्स डालेंगे, हाफ टी स्पून कलौंजी डालेंगे, वन टेबल स्पून भरकर सफ़ेद तिल डालेंगे, जिससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा। अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से हम मिक्स करेंगे, ताकि जो है तो सारे स्पाइसेस दाल में अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पर ना ये तो ऑयल में जाने के बाद में टूटेंगे भी नहीं और बिखरेंगे भी नहीं, उसकी वजह मैं आपको बताऊँगी। ये दाल को पहले तो हम अच्छी तरीके से मिक्स कर ले तो ये कितना बढ़िया जो है तो बैटर है तो हार्ड बना है, एकदम लिक्विड ही नहीं बना। अब यहाँ पर जो है तो हम सौ ग्राम बेसन डालेंगे, उसे भी अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। तो ख़ास बैटर को तो अगर बैटर जो है तो एकदम लिक्विड ही बन जाए ना तो ऑयल में जाने के बाद में ये मूंग दाल पकौड़े हो या बड़े हो बिखर जाते हैं। इस तरीके का बैटर बनाएंगे जिसमें बिल्कुल भी ज़्यादा लिक्विड ही ना हो, एकदम हार्ड बैटर बने तो उसके बहुत ही अच्छे पकौड़े या मूंग दाल बड़े बनते हैं। तो देखिए गाइस, इस तरीके का हमें बैटर लेना है और हम हाथ में लेके छोटा सा एक बोल बनाएंगे तो ये एग्जैक्ट बनकर रेडी होगा, ऐसा नीचे गिरेगा नहीं। इतना अच्छा और इतना हार्ड इसका हमें बैटर बनाकर रेडी करना है। अब हम गैस ऑन करेंगे। गैस पर हमने पहले ही है तो पैन रख दिया था, उसमें ऑयल हमने गरम कर लिया। अच्छा ऑयल गरम करना है, ऐसा नहीं कि हमें धीमी आंच पर करना। गरम गरम ऑयल में हमें ये पकौड़े फ्राई करना है। एग्जैक्ट स्ट्रीट फूड में कैसे फ्राई होते हैं, बस उसी तरीके से जो है तो ये फ्राई होकर रेडी होते हैं। और एक आपको टिप्स दूँ मैं, कभी भी हम कोई चीज़ इस तरीके से फ्राई करें ना तो स्ट्रीट फूड वालों के पास बड़ी बड़ी जो है लोहे की कढ़ाई यानी आयरन की जो कढ़ाई होती है ना तो वो होती है। अगर आयरन की हम कढ़ाई में फ्राई करेंगे ना कोई भी फ्राइड चीज़ तो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनती है। तो हमने भी आयरन का पैन में ही ये फ्राई किया, देखिए इसका कलर कितना अच्छा है। सात से आठ मिनट में एकदम बढ़िया गोल्डन ब्राउन हो जाते हैं। इसे स्लो फ्लेम पर बिल्कुल भी नहीं करना, फुल फ्लेम पर फ्राई करेंगे, बहुत ही अच्छे तरीके से अंदर से भी पक जाते हैं और ऊपर से भी कलर आ जाता है। तो मैं आपको इसका आवाज़ सुनाऊंगी, ये कितने ज़्यादा क्रंची और क्रिस्पी बनकर रेडी है। यकीन मानिए अगर आपने इस तरीके से एक बार मूंग दाल पकौड़े को बना लिया ना तो हफ्ते में एक से दो बार आप बनाना पसंद करेंगे। और अभी तो बरसात का मौसम है तो हर किसी को चटपटा खाने का मन होता है, तो ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। तो इस तरीके से हरी मिर्ची के साथ में ग्रीन चटनी के साथ में आप सर्व करेंगे। ग्रीन चटनी तो मैंने आपको बहुत बार बनाना बताई है, आप मेरे कोई भी वीडियो में देख लीजिए, ग्रीन चटनी की रेसिपी आपको मिल जाएगी। ये हम एक मूंग दाल वड़ा मैं आपको तोड़ कर बताऊंगी कितना अंदर से स्पॉन्जी बना है। हम ऊपर से प्याज के लच्छे से और ग्रीन चटनी के साथ में इसे एंजॉय करना करेंगे। और अगर आपको एग्जैक्ट स्ट्रीट फूड वाला टेस्ट चाहिए तो आप इस तरीके का पेपर प्लेट लेंगे, उसमें मूंग दाल के पकौड़े डालेंगे, प्याज का लच्छा, ग्रीन चटनी और हरी मिर्च के साथ में सर्व करेंगे तो यकीन मानिए आपको एग्जैक्ट स्ट्रीट फूड वाला टेस्ट आएगा। तो I hope guys आपको ये रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको ये रेसिपी पसंद है तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, साइड में जो बेल बटन आता है उसको ऑल पर क्लिक कर देना ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अल्लाह हाफिज़।